मैडम शादी को दो साल हो गए हैं, तीन साल हो गए हैं, प्रेगनेंसी नहीं लग रही है। तो आजकल मैंने देखा है कि 25 एज की औरतें या फिर 26, 27 एज, इस एज में ही पेशेंट्स बहुत ज़्यादा एंग्शियस हो गए हैं कि हमें प्रेगनेंसी जल्द से जल्द लगनी चाहिए, क्योंकि आसपास इनफर्टिलिटी को देख के लोग डर गए हैं कि कहीं हमें भी बच्चे ना हो, कहीं ऐसा तो नहीं होगा। तो जो ये इनफर्टिलिटी केसेस जो बढ़ रहे हैं आजकल, इनकी ओपीडी ज़्यादा होती जा रही है क्योंकि लोग शादियां लेट कर रहे हैं। तो जिनकी शादी जल्दी हो चुकी है वो थोड़ा टेंशन मत लो, आपके पास टाइम है। जिनकी लेट हुई है वो थोड़ा सा जल्दी करें कि अपने को प्रेगनेंसी जल्दी चाहिए। तो मैं आपको कुछ टिप्स बताऊंगी जिनसे आपको pregnancy as soon as possible आपको कंसीव हो सकती है। सबसे पहली चीज़, आपको फर्टाइल डेज़ का पता होना चाहिए कि आपके फर्टाइल डेज़ कौन से हैं। जैसे कि पीरियड आपका आज पहला दिन है तो ग्यारहवें से बीसवां दिन या आठ से अठारहवां दिन, ये जो डेज़ हैं आपके, ये वो डेज़ हैं जिनमें आपको आसानी से कंसीव हो सकता है। तो इन डेज़ में आप रेगुलर ट्राई करिए। ऐसा नहीं है कि मैडम दिन में दो बार सेक्स करना है क्या, मैडम डेली सेक्स करना है क्या, ऑल्टरनेट डे आप सेक्स कर सकते हैं, क्योंकि जो अपना एग होता है वो 12 से 14 घंटे ज़िंदा रहता है और जो स्पर्म्स होते हैं वो 5 डेज तक लाइव रहते हैं, लेकिन जो उनकी फर्टिलाइजिंग कैपेसिटी होती है वो थ्री डेज तक की होती है, 72 आवर्स तक की। दूसरा, आजकल ओवुलेशन किट्स काफ़ी चल रहे हैं मार्केट में। तो ओवुलेशन किट आपका क्या पता करता है, एक एलएच नाम का हार्मोन होता है, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, आपका एलएच हार्मोन रिलीज होता है, उसके बाद ही एग रप्चर होता है। तो एलएच का जो पीक होता है वो एकदम से ट्रांजिएंट फिनोमिना होता है कि एकदम से पीक आएगा फिर डाउन चला जाएगा। मान लीजिए आपका एलएच सर्ज सुबह हुआ है और आपने टेस्ट आज इवनिंग में किया है, तो हो सकता है कि आपका एलएच टेस्ट नेगेटिव आए। आजकल जो ओवुलेशन ऐप्स चल रहे हैं वो भी सिर्फ प्रोबेबिलिटी बताते हैं, they are not hundred percent accurate, तो आप उनसे सिर्फ एक अंदाज़ा लगा सकते हैं। आप फर्टाइल डेज पे ज़्यादा ध्यान दीजिए। अब फर्टाइल डेज का क्या ड्रॉबैक है, इसकी वजह से क्या होता है कि जिसके पीरियड्स इरेगुलर हैं या जिसको थायराइड की प्रॉब्लम है, जिसको पीरियड्स रेगुलरली आते ही नहीं हैं, उनमें थोड़ा सा फर्टाइल डेज का अपने को पता लगाना मुश्किल हो जाता है। तो इस पे मेरी एक अलग Video है कि जिनके इरेगुलर पीरियड्स होते हैं उसमें आप ओवुलेशन डे का कब पता लगा सकते हैं, तो प्लीज़ थोड़ा उस पर जाके आप देखिएगा। एक पॉइंट ये आता है कि पेशेंट्स ये बोलते हैं कि मैडम सेक्स करने के बाद में सीमन पूरा का पूरा बाहर निकल जाता है। सीमन जो होता है वो कितना होता है, two to two point five M L होता है, उसको ट्वेंटी टू थर्टी मिनट्स उसको लिक्विफाई होने में लगते हैं।
क्योंकि स्पर्म्स के अलावा उसमें और भी कंटेंट्स होते हैं, जैसे कि डेड सेल्स होती हैं, पस सेल्स होती हैं, फ्रक्टोज होता है, तो इन सबसे अलग होके वो लिक्विफाई होता है और जो फास्ट मोटिलिटी वाले जो स्पर्म्स होते हैं वो अपनी एक्टिवली यूट्रस की तरफ मूव कर जाते हैं। तो 15 टू 20 मिनट्स में आपका सीमेन पतला हो जाता है और जो बाकी जो डस्ट रह जाता है वो बाहर निकल जाता है। उसमें आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, स्पर्म की क्वालिटी अच्छी है, एग की क्वालिटी अच्छी है, तो फर्टिलाइजेशन ज़रूर होता है। एक पेशेंट ये पूछते हैं कि मैडम पोजीशन सेक्स की कौन सी बेटर रहेगी, तो देखिए साइंटिफिकली प्रूवन ऐसे कोई भी पोजीशन नहीं है कि आपको सुपाइन में करना है, प्रोन में करना है। सेक्स जैसे भी आपको कंफर्टेबल लगे आपको वैसे करना है, लेकिन कोई भी पोजीशन ऐसी नहीं है कि आप इस पोजीशन में सेक्स करेंगे तो आपको प्रेगनेंसी जल्दी लगेगी। नेक्स्ट पेशेंट ये पूछते हैं कि मैडम सेक्स के बाद में अपने को कितनी देर तक लेटे रहना है। कई कई पेशेंट कहते हैं हम तो एक एक घंटे दो दो घंटे लेटे रहते हैं। एक कई तो ये कह देते हैं कि हम तो सुबह तक ही नहीं उठते, सुबह ही जाके पेशाब जाके आते हैं। जी नहीं, जो फास्ट एक्टिव मोटाइल स्पर्म है, मैंने क्या बोला, वो अपने एग को ढूंढ ही लेगा, उसकी चिंता मत करिए। आप ज़्यादा से ज़्यादा लेटना चाहते हैं पंद्रह मिनट लेटिए, उसके बाद आराम से वॉशरूम जाके आइए। नेक्स्ट आता है कि लाइफस्टाइल करेक्शन अपन क्या करें जिससे अपने को प्रेगनेंसी जल्दी हो। तो आजकल की जो लाइफ है इसमें जो बेसिक जो थिंग है, जो हर्डल है अपनी फर्टिलिटी में, जो रुकावट है आपकी फर्टिलिटी में, वो है स्ट्रेस। आठ से नौ घंटा जॉब करना, फिर ट्रैवल करके अपने घर पे पहुंचना, दोनों कपल्स का थक जाना, तो जो आपका स्ट्रेस है वो चलता रहेगा, लेकिन जो आपके फर्टाइल डेज हैं उन फर्टाइल डेज में उस स्ट्रेस को अपने को साइड में रखना है, थोड़ा सा एक्टिव रहना है, थोड़ा सा योगा, थोड़ा सा एक्सरसाइज, पाँच दस मिनट पंद्रह मिनट आप निकालिए अपनी बॉडी के लिए, आप वो करिए, आपको काफ़ी अच्छा फील होगा। अब पेशेंट्स पूछते हैं कि मेडिसिन कौन सी लेनी है, तो देखिए मेडिसिन में हम प्रिस्क्राइब करते हैं आप फॉलिक एसिड लीजिए, हस्बैंड वाइफ दोनों कपल्स लीजिए, क्योंकि जो बेबी बनता है दोनों से बनता है। तो फॉलिक एसिड की जो मात्रा होती है फाइव मिलीग्राम पर डे लेना चाहिए। हम कहते हैं कि आपको प्रेगनेंसी कंसीव करनी है उससे थ्री मंथ्स पहले आप स्टार्ट कर दीजिए। अगर थ्री मंथ्स भी नहीं होते हैं तो कम से कम वन मंथ प्रायर आपको फॉलिक एसिड लेना ज़रूरी है। इससे क्या होता है कि एग की, स्पर्म की क्वालिटी अच्छी होती है और इनका फ्यूजन अच्छे से होता है। बेबी में कुछ एबनॉर्मलिटीज़ जो पाई जाती हैं, जैसे कि स्पाइन की एबनॉर्मलिटीज़ होती है, रीढ़ की हड्डी की एबनॉर्मलिटी, सिर की एबनॉर्मलिटी, ये बहुत कम हो जाती है फॉलिक एसिड लेने की वजह से। तो फॉलिक एसिड एक बहुत ही अच्छा विटामिन है जिसको आप लें तो आपको काफ़ी फ़ायदे मिलेंगे। अब डाइट डाइट कौन सी लें जिससे कि हमारी फर्टिलिटी इंक्रीज हो सकती है? तो जो आजकल जो बेसिक जो डाइट लोग लेते हैं कि पिज़्ज़ा खा के आना है, बर्गर खा के आना है, जंक फूड खाना है, फ्राइज़ खानी है, तो प्लीज़ ये वाली डाइट आपको अवॉइड करनी पड़ेगी अगर आप जल्दी से जल्दी कंसीव करना चाहते हैं। आपका पानी जो है पूरे दिन का थ्री टू फोर लीटर्स पानी आपका होना चाहिए। ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स, हरी सब्जियां आपको ज़्यादा से ज़्यादा खानी है। और जो ड्राई फ्रूट्स आते हैं तो ड्राई फ्रूट्स में आलमंड जो बादाम होता है उसका बहुत अच्छा रोल है आपकी एग की क्वालिटी अच्छी करने में, तो आप वो ले सकते हैं। फ्रूट्स आप ले सकते हैं, जो भी सीजनल फ्रूट आपको पसंद है वो आपको लेना है।
एक्टिव रहना है, खुश रहना है, स्ट्रेस फ्री रहना है। और ये जो पॉइंट्स हैं अगर आप इनको फॉलो करते हैं तो आप जल्द से जल्द प्रेग्नेंट होंगे। टेंशन मत लीजिए, we are here to help you. Thank you, be happy, be safe.